अंडे की शानदार ग्रेवी बनाते हैं। दिखने में जितनी ये खूबसूरत है, खाने में उतनी ही लजीज और बेहद मज़ेदार। तो आज बनाएंगे हम अफगानी अंडे की ग्रेवी। तो सबसे पहले 8 से 10 उबले हुए अंडे लेते हैं। अंडों को फोक से इस तरह से पंच कर देंगे ताकि फ्राई करने पर ये फटे नहीं और मसाला भी इसमें अच्छी तरह से अंदर समा जाए। अब अंडों को पहले फ्राई कर लेते हैं। इसके लिए तेल ले लेंगे एक बड़ा चम्मच भरकर अंडे इसमें डाल देते हैं। अंडों को मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे। अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए अंडों पर, तब हमें इसमें डाल लेना है एक चौथाई चम्मच हल्दी का पाउडर, एक चौथाई चम्मच डालेंगे लाल मिर्चों का पाउडर और आधा चम्मच डाल लेते हैं नमक। फिर से सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। 2 से 3 मिनट के लिए चलाते हुए अब अंडों को मसालों के साथ फ्राई कर लेना है। अंडों पर अच्छा सा कलर चढ़ चुका है। अब फ्लेम को बंद कर देंगे और अंडों को साइड में रख देते हैं। अब afghani Gravy बनाने के लिए मसाला बना लेते हैं। इसके लिए पैन में लेंगे 2 बड़े चम्मच भरकर तेल। इसमें डालेंगे 2 मीडियम साइज़ की प्याज मोटी चॉप की हुई, हरी मिर्च 3 से 4 डाल लेंगे, लहसुन की कलियां डालेंगे 10 से 12 और एक 2 इंच का अदरक का टुकड़ा मोटा चॉप करके डालते हैं। काजू भी डाल लेना है इसमें 12 से 15। मीडियम फ्लेम पर सारी चीज़ों को मिक्स करते हुए हमें फ्राई कर लेना है। प्याज के लच्छे छूट जाए और ये थोड़ी सॉफ्ट हो जाए तब तक इसे फ्राई कर लेते हैं। अब पानी इसमें डाल लेते हैं। आधा कप पानी मैं इसमें डाल रही हूँ। ढक कर इसे हमें पकाना है मीडियम फ्लेम पर करीब 6 से 7 मिनट के लिए। ढक्कन हटाने के बाद इस मसाले को पहले ठंडा कर लेंगे। ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए इसके बाद इसे ग्राइंडिंग जार में डाल लेते हैं। मुट्ठी भरकर धनिया के पत्ते ऐड कर लेते हैं डंडियों के साथ। ये मसाले को ग्राइंड कर लेंगे और इसका एक अच्छा सा पेस्ट बना लेते हैं। ये मसाले को अब साइड में रखेंगे। ग्रेवी बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए लेंगे 3 बड़े चम्मच भरकर तेल। तेल को गरम कर लेते हैं मीडियम फ्लेम पर। फिर इसमें हमें डालना है एक 2 इंच का दालचीनी का टुकड़ा, 7 से 8 हरी इलायची और 4 से 5 लौंग। खड़े मसालों को हल्का सा फ्राई हो जाने देते हैं गरम तेल में। फिर इसमें हमें डाल देना है मसाला जो हमने रेडी किया है। इस मसाले में थोड़ा सा पानी डाल देंगे ताकि ये अच्छी तरह से ग्राइंड हो जाए। ये करीब 3 बड़े चम्मच पानी है। अब मीडियम फ्लेम पर मसालों को अच्छी तरह से चलाते हुए हमें भून लेना है। मसाले का कच्चापन चला जाए, ये थोड़ा ड्राई होने लगे तब इसका तेल छूटने लगेगा। तो जब आप देखें कि साइड्स पर तेल आने लगा है, इस टाइम पर हम इसमें पाउडर मसाले डालेंगे। तो एक चौथाई चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्चों का पाउडर, 1 चम्मच डाल लेते हैं ज़ीरे का पाउडर और आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाले का पाउडर। नमक डाल लेते हैं यहाँ पर 1 चम्मच भरकर। फिर से चलाते हुए सारे मसालों को हम भून लेते हैं। फिर से जब आप देखें कि तेल सेपरेट होने लगा है, इस टाइम पर हम इसमें डाल देंगे 1 कप भरकर दही अच्छी तरह से फेंटा हुआ। साथ ही इसके भुनी क्रश की हुई कसूरी मेथी डालेंगे 1 बड़ा चम्मच भरकर।
दही को अब एकदम लो फ्लेम पर हमें सारे मसालों के साथ पहले मिक्स कर लेना है। दही जैसे ही सारे मसालों के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, इसे लो फ्लेम पर ही हम ढककर पका लेंगे करीब सात से आठ मिनट के लिए। ढककर पकाने से सारे मसाले तो अच्छी तरह से पक जाएंगे और तेल भी सारा सेपरेट होने लगेगा। तो ढक्कन हटाने के बाद हम इसमें थोड़ी सी फ्रेश क्रीम डाल लेंगे। तो एक चौथाई कप यहाँ पर फ्रेश क्रीम डाल लेते हैं। अच्छी तरह से सारी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। अफगानी अंडे की ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी होती है, इसलिए हम इसमें सिर्फ आधा कप पानी ऐड करेंगे। सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्रेश क्रीम डालने के बाद हम ग्रेवी को ज़्यादा पकाएंगे नहीं, बस इसमें हमें अब फ्राई किए हुए अंडे डाल लेना है। अंडों को डालने के बाद मसालों के साथ इसे चलाते हुए करीब दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। इसे हम ढककर नहीं पकाएंगे, वरना अंडों के ऊपर जो कलर है ये सारा ग्रेवी में मिक्स हो जाएगा। इस तरह से अंडे काफ़ी खूबसूरत लगेंगे इस ग्रेवी में। अब फ्लेम बंद कर देते हैं। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते से इसे गार्निश कर लेते हैं। तो ये बेहतरीन जायकेदार बेहद खूबसूरत दिखने वाली अंडों की ग्रेवी बनकर रेडी हो गई है। Afghani Egg Gravy को आप पराठा, रोटी, नान या चावलों के साथ सर्व कर सकते हैं।